नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विश्वविद्यालय में जो कहा गया है कि ऑनलाइन परीक्षा नहीं करवा सकते उसके बारे में। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि केंद्र सरकार ने एक एडवाइजरी जारी करके कहा था कि हमें अब लंबे समय तक सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। उसे देखते हुए यू जी सी ने अपने गाइडलाइंस में कहा था कि जो विश्वविद्यालय समर्थ हो अपने स्तर पर ऑनलाइन एग्जाम भी करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूँ, विश्वविद्यालय ने ऑनलाइन एग्जाम करवाने से है वो मना कर दिया है, क्योंकि विश्वविद्यालय के पास संसाधन उपलब्ध नहीं है। दोस्तों, आप आज आपको मैं पूरी न्यूज़ बताने वाला हूं क्या है पूरी न्यूज़ ऑनलाइन एग्जाम्स को लेकर और किन किन विश्वविद्यालयों में ऑनलाइन एग्जाम्स करवाए जा सकते हैं और ऑनलाइन एग्जाम्स करवाने से पहले शिक्षकों और छात्रों को किन किन परमिशंस को लेना दोस्तों जरूरी होगा। पूरी अपडेट मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए, जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, परीक्षा का ऑनलाइन विकल्प, विश्वविद्यालय के पास संसाधन नहीं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने देश के सभी विश्वविद्यालय को परीक्षा आयोजित करने के लिए छूट दी है, लेकिन रुहेलखंड विश्वविद्यालय किसी भी नए पैटर्न को लागू करने के पक्ष में नहीं है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, केवल ये बात एक रुहेलखंड विश्वविद्यालय के लिए लागू नहीं होती है। रुहेलखंड विश्वविद्यालय का तो इसमें हमने एग्जाम्पल ले लिया है। लगभग देश की नब्बे परसेंट से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ पर दोस्तों यही बात लागू हो रही है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यू जी सी ने तो ये छूट दे दी है विश्वविद्यालयों को कि वो चाहे तो ऑनलाइन एग्जाम करवा सकती है, लेकिन उनके पास इतने संसाधन उपलब्ध नहीं है कि वो ऑनलाइन एग्जाम करवाए या फिर अपने पैटर्न को चेंज करे या फिर दोस्तों जो अपना पेपर है उनको एम सी क्यू टाइप या ओपन बुक ओपन चॉइस के आधार पर करवाए। आगे देख लेते हैं दोस्तों क्या न्यूज़ है। स्नातक परास्नातक के तीन लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ इकचालीस छात्र छात्राओं की ऑनलाइन परीक्षा के लिए विश्वविद्यालय के पास जरूरी संसाधनों का अभाव है, इसलिए विश्वविद्यालय राज्य सरकार की गाइडलाइन का इंतजार कर रहा है। उसका दावा है कि लॉकडाउन के दस दिन बाद भी ऑफलाइन परीक्षा करा सकते हैं। रुहेलखंड विश्वविद्यालय से संबद्ध बरेली सहित नौ जिलों में पाँच सौ उनचास कॉलेज संचालित है। विश्वविद्यालय में पच्चीस फरवरी से वार्षिक परीक्षाएं हो रही थी। लॉकडाउन की वजह से परीक्षाएं रोक दी गई थी। अब शेष परीक्षाओं को लेकर यू जी सी ने गाइडलाइन जारी कर दी। कहा कि जिन विश्वविद्यालयों में ऑनलाइन परीक्षा कराने का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है वे परीक्षा भी करा सकते हैं, लेकिन रुहेलखंड विश्वविद्यालय ऑफलाइन के अलावा दूसरे विकल्प से परीक्षाएं कराने में सक्षम नहीं है। रुहेल विश्वविद्यालय के दोस्तों जो कुलपति है प्रोफेसर अनिल शुक्ल, उन्होंने कहा है कि चालीस प्रतिशत परीक्षाएं हैं वो पूरी हो चुकी है, लेकिन साठ प्रतिशत परीक्षाएं हैं वो अभी भी बाकी है। उनका मूल्यांकन कराना, उन्होंने कहा है कि मूल्यांकन कराना भी एक बड़ा चैलेंज है। हाँ, उन्होंने कहा है कि जो प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं वो ऑनलाइन करवाए जा सकते हैं, लेकिन उनकी प्रक्रिया भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब ये देखिए दोस्तों कि ऑनलाइन परीक्षा के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है और किन किन की दोस्तों परमिशन की आवश्यकता होगी। छात्र के पास laptop, internet, high speed broadband connection, छात्रों की लिखित सहमति। यानी मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि ऑनलाइन एग्जाम करवाए जाते हैं तो उसके लिए स्टूडेंट्स के पास लैपटॉप का होना जरूरी है। साथ ही साथ केवल लैपटॉप ही पर्याप्त नहीं है, हाई स्पीड इंटरनेट ब्रॉडबैंड सेवाएं होनी चाहिए और साथ ही साथ स्टूडेंट्स के लिखित सहमति की वो ऑनलाइन एग्जाम देने के लिए तैयार है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, हो सकता है किसी विद्यार्थी के पास लैपटॉप तो उपलब्ध हो, लेकिन गाँवों के दूर दराज वाले क्षेत्रों में मैं आपको बता दूं इंटरनेट इतनी हाई स्पीड है वो नहीं दे सकता है कि जिससे एग्जाम है वो करवाई जा सके। इससे दोस्तों उन विद्यार्थियों के साथ सीधा सीधा सा घाटा हो जाएगा जो गाँव में रहते हैं और जिन जिनके पास में ऐसी सुविधाएं उपलब्ध नहीं है कि वो ऑनलाइन एग्जाम दे सके। तो ज़्यादातर विश्वविद्यालय ने कह दिया है कि यदि हम परीक्षाएं करवाएंगे तो ऑफलाइन ही करवाएंगे, ऑनलाइन परीक्षाएं नहीं करवाएंगे। दूसरी बात दोस्तों, परीक्षा केंद्र और प्रश्न पत्र ऑनलाइन पैटर्न के मुताबिक तैयार करने होंगे। कई विश्वविद्यालय के पास दोस्तों जो जो उनके प्रश्न पत्र है वो तैयार पड़े हुए हैं, तो उन्हें अब उन प्रश्न पत्रों की जगह नए प्रश्न पत्र ऑनलाइन के लिए है वो तैयार करने होंगे। इसलिए भी विश्वविद्यालय है उस पर अधिक दोस्तों समय खर्च नहीं करना चाहता और साथ ही साथ पैसे भी खर्च नहीं करना चाहता है। करीब चार लाख परीक्षार्थियों की कॉपियाँ चेक करवाना भी उससे आसान नहीं होगा ऑनलाइन। आगे देखिए दोस्तों, जो प्रोफेसर नलिनी श्रीवास्तव है, dean faculty of education and allied sciences Rohilkhand विश्वविद्यालय की, उन्होंने कहा क्या कहा है, ऑनलाइन विकल्प तो अच्छा है लेकिन अभी उसके लिए विश्वविद्यालय के पास संसाधन नहीं है। शिक्षक और छात्र भी इस पैटर्न के लिए तैयार नहीं है। पहले सिलेबस में ऑनलाइन परीक्षा के हिसाब से थोड़ी व्यवस्था होनी चाहिए ताकि वह सब उसकी आदत में हो जाए। यानी उन्होंने कहा है कि ऑनलाइन विकल्प अच्छा है लेकिन पहले जो स्टूडेंट्स हैं उनको ऑनलाइन एग्जाम है वो एक दो बार अपने स्तर पर इंटरनल असेसमेंट के आधार पर करवाए जाने चाहिए, उसके बाद में ही ये वार्षिक परीक्षा या सेमेस्टर एग्जाम है वो होने चाहिए ऑनलाइन। उसके बाद में यदि हम देखें दोस्तों, शिक्षा विभाग रोहिलखंड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर बी आर कुकरेती ने क्या कहा है, पचास प्रतिशत छात्रों को इस तकनीक का ज्ञान नहीं है, पेपर का पैटर्न बदलकर बहुविकल्पीय प्रश्न बनाने होंगे, बहुत बड़ी तैयारी करनी होगी, छात्रों को ट्रेनिंग देनी होगी। उन्होंने कहा है कि लगभग आधे से ज़्यादा स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि ऑनलाइन परीक्षा देने में संभव नहीं है। साथ ही साथ पेपर के पैटर्न को बदलना होगा, एम सी क्यू टाइप के क्वेश्चन है वो जोड़ने होंगे, इसमें समय के साथ साथ पैसे की भी बहुत ज़्यादा बर्बादी होगी। इसलिए दोस्तों अधिकतर विश्वविद्यालय वो ये नहीं करना चाहते हैं। मैं आपको एक बार फिर बता दूं, ये बात केवल रोहिलखंड विश्वविद्यालय बरेली की नहीं है, देश के ज़्यादातर विश्वविद्यालयों की भी यही बात है। वो ऑनलाइन एग्जाम नहीं करवाना चाहते, वो चाहते हैं कि यदि एग्जाम करवाई जाए तो ऑफलाइन एग्जाम करवाई जाए, अन्यथा एग्जाम ना ही करवाई जाए, यह विश्वविद्यालय का कहना है। और यदि दोस्तों आप इसका प्रूफ चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप दैनिक जागरण में पेज नंबर फाइव में बरेली एडिशन, बरेली नगर एडिशन देख सकते हैं तीन मई दो हज़ार बीस का, वहां पर आपको दोस्तों ये प्रूफ भी मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर करें। विश्वविद्यालय और कॉलेज से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी, कोई भी अपडेट प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे अपने चैनल Garima Bothara को।